नमस्कार। चाहे आप कितनी ही ऊंची डिग्री प्राप्त कर लो, चाहे आप कितना ही ऊंचा पद प्राप्त कर लो, अगर आपके पास में यह चीज नहीं है ना, तो सारी डिग्री और वो आपका ऊंचा पद उसके सामने फेल है। लोग आपको, आपके पास में चाहे कितनी बड़ी डिग्री है, आपके पास में चाहे कितने बड़ा पद है, अगर ये चीज नहीं है ना, तो लोग आपको एक अनपढ़ समझेंगे, अनपढ़। और वो है बोलने की तमीज। बोलने की तमीज जीवन में इंसान के सबसे बड़ा रोल अदा करती है। आप कितने बड़े अधिकारी हो या कितने बड़े पद पर हो, और अगर आपको बोलने की तमीज नहीं है ना, तो आप जैसे जाओगे ना, तो आपके पीठ, पीठ पीछे लोग यही कहेंगे, अरे यार ये तो अनपढ़ के बराबर है। बस आपकी तुलना अनपढ़ से करेंगे। इसलिए जीवन में बोलने की तमीज सीख लेना। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके पास न तो पद होता है और न ही कोई डिग्री होती, लेकिन उनकी बोलने की तमीज़, उसके बोलने का लहजा ऐसा होता है ना, तो लोग दीवाने हो जाते हैं। वो ऐसे chalaki se, ऐसे मधुर वाणी से बात करते हैं ना कि लोग उनके मुरीद हो जाते हैं, लोग उनके दीवाने हो जाते हैं। इसीलिए अपने बोलने की तमीज़ सुधारिए। कहते हैं ना, भगवान ने सबको एक जुबान दी है, कोई उस जुबान से कड़वा बोलता है और कोई मीठा बोलता है, बस बोलने बोलने वालों का फर्क है। तो अपनी बोलने की तमीज कैसे सुधारें, अपने बोलने की कला को कैसे सुधारें, आज मैं आपको बता दूं। सबसे पहले तो तुम और तू की जगह आप बोलना शुरू कर दें। बहुत से लोग क्या करते हैं, कोई सा, कोई सा भी होता है, ए तू इधर आना रे, ए तुम इधर आना रे। अरे यार तू तुम की जगह अगर आप ये भी तो बोल सकते हो, आप इधर आना भैया, आप इधर आना, तो ऐसे भी तो बोल सकते हो। आप तू और तुम, आप बोलने में आपको शर्म क्यों आती है? जब आप तू और तुम की जगह आप बोलना शुरू कर दोगे ना, तो सामने वाला आपको ऑटोमेटिक इज्जत देना शुरू कर देगा। वो सोचेगा अरे यार मुझे आप कह के बुला रहे, और थोड़ा सा एक अंदर एक अंदर एक डिफरेंट फीलिंग आएगी, अरे यार आप, एक तो आप कहोगे ए, ए तू इधर आ रहे, एक वो कहेगा तो उसके मन में थोड़ी सी एक हीन भावना होगी, क्या यार ये कैसे बोल रहा है मेरे को तू करके बोला। और सबसे बड़ी बात ये भी ध्यान रखना, भले ही कोई इंसान आपसे छोटा हो, फिर भी अगर आप उसे आप करके पुकारेंगे ना, तो वह अपने आप को एक आपके प्रति अच्छा फील करेगा, नहीं यार वो मेरे को सम्मान दे रहा है, वो मेरे को इज्जत दे रहा है, तो वो ऑटोमेटिक वो इंसान आपको इज्जत देगा। भले ही वो इंसान आपसे छोटा है, आप उसे तू या तुम कह सकते हो, लेकिन अगर तू या तुम की जगह अगर आप कहोगे ना, बहुत फर्क पड़ेगा आपकी इमेज में। लोग आपकी इज्जत और अधिक करने लगेंगे कि नहीं यार वो बहुत ही अच्छी वाणी बोलता है, बहुत ही व्यवहारिक आदमी है, बहुत ही मीठा बोलता है। लोग ऑटोमेटिक आपके लिए अच्छा फील करने लग जाए। व्यक्ति के सामने तो लोग हर कोई इज्जत देते हैं, पीठ पीछे भी इज्जत देना सीख लो। कोई इंसान अगर आपके सामने होता तो हाँ सर आइए बैठिए और ये करिए सब करते, आ, आम इंसान करता है। लेकिन जब पीठ पीछे जाती वाह ठीक है यार, जैसे कि वो कोई होगा, हर कोई होगा और उसकी इज्जत नहीं देते। नहीं, उसके सामने तो आप इज्जत दे रहे हो, उसके पीठ पीछे भी इज्जत दो उसको। जैसे आप कहते हो अरे यार रमेश जी आइए बैठिए खाना खाइए, अब रमेश जी चले गए, अब आप किसी और के साथ में बात करते हो, आप क्या अरे यार वो रमेश आया था यार, वो ऐसा कह रहा था ऐसा कह रहा था। तो यह आपके लिए बहुत ही नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ सकता है आपकी पर्सनालिटी पर। आप किसी दूसरे के सामने आप उसकी बुराई कर रहे हो या आप उसको इज्जत नहीं दे रहे हो तो सामने वाला ये देखेगा यार आज उसकी ये इज्जत नहीं कर रहा है, मैं यहाँ बैठा हूँ, अगर मैं कहीं गया और मेरे पीठ पीछे भी ऐसी बात करेगा। तो आपकी बातें आप किसी की करते हो ना तो वही बातें सामने वाले के पास पहुंच जाती है कैसे भी वाया मीडिया करके। इसीलिए सामने तो आप इज्जत देते हो व्यक्ति को, पीठ पीछे भी इज्जत देना शुरू कर दो। जिस दिन आप पीठ पीछे इज्जत देना शुरू कर दोगे ना, आपकी इज्जत डबल बढ़ जाएगी, लोग आपको रेस्पेक्ट देना शुरू कर देंगे। इसलिए ये बात हमेशा ध्यान रखें, हर नाम के आगे जी लगाना शुरू कर दे। आप बोलते हो रमेश इधर आ, अशोक इधर आ, आकाश इधर आ, अरे यार ठीक है बोलते हो अच्छी बात, लेकिन अगर आप ये भी तो बोल सकते हो रमेश जी इधर आना, आकाश जी इधर आना, दिलीप जी इधर आना, श्याम जी इधर आना। बस एक नाम के आगे आपको करना क्या है, एक जी तो लगाना है। एक जी लगाने से आपकी इज्जत में चार चांद लग जाएंगे। एक तो सब लोगों के बीच कहते अरे रमेश इधर आना, तो एक सब लोगों के बीच कहते अरे रमेश जी इधर आना, तो कितना फर्क है एक जी लगाने से। इसीलिए अगर आप जी लगा दोगे ना तो सामने वाला सब लोगों के बीच में आप बोलोगे ना रमेश जी इधर आना, तो तो वो अच्छा फील करेगा, अच्छा आपके प्रति एक अच्छी भावना रखेगा। और सब लोगों के सामने आप ए रमेश इधर आना, तो तो वो आपको अंदर से आपकी इज्जत नहीं करेगा। आपको सोचे, आपके प्रति सोचेगा यार कुछ नहीं यार, तो ऐसे ही बोलता रहता है, बस अंदर ही अंदर आपको गालियाँ दे देगा। इसीलिए बस कुछ नहीं, नाम के आगे आपको जी तो लगाना है। क्या फर्क पड़ रहा है, जी लगा दीजिए, आपकी इज्जत बढ़ जाएगी, लोग आपकी प्रशंसा करेंगे। यही तो bolne ki kala है, बस जी लगाना सीखिए। कभी भी अपने शब्दों में गाली का प्रयोग मत करें। ध्यान रखना कि लोग अधिकतर आसपास यार बैठे, दोस्त बैठे, कुछ बैठे, बस और कुछ गालियाँ बकते रहते, या फिर आप किसी के साथ में बैठे तो गालियाँ बकते हैं। लोग कहते हैं नहीं यार गाली तो मुंह से निकल जाती है, आदत है। अरे यार एक बात ध्यान रखना, मुंह से अगर आपकी गाली निकलती ना तो लोग लड़ाई भूल जाते हैं, ध्यान रखना। लेकिन लोग कड़वे शब्द कभी नहीं भूलते।
कितनी भी भयंकर लड़ाई हुई हो आपके और किसी और के बीच में, लोग लड़ाई भूल जाते जाएगा, लेकिन अगर माँ बाप की अगर उसको गालियाँ निकालोगे ना, भाई बहन की उसको गालियाँ निकालोगे ना, तो वो कभी नहीं भूलेगा, वो ज़िंदगी भर याद रखेगा डेफिनेटली। इसलिए ध्यान रखना, नॉर्मल बात हो या कोई लड़ाई हो, गाली कभी मत निकाले जीवन में। अपने मुंह से अगर गाली नहीं निकालोगे ना, तो अच्छे वर्ड बोलोगे ना, तो हर कोई हर कोई आपकी इज्जत करेगा, आपकी रेस्पेक्ट करेगा। ये bolne ki kala अपने आप में निखार ले और आप अभी से शुरू कर दे। गाली निकालना आपकी इमेज को ख़राब कर सकता है। कम बोले, सटीक बोले। ध्यान रखना, आप जब भी बोलते हो ना, कम बोलना, सटीक बोलना। यूं नहीं कि आप भाई कहीं जा रहे हो बकर बकर कर रहे हो, कुछ बकर बकर से ये कोई बोलने की कला नहीं है। जब भी बोले सटीक बोले और ऐसा बोले कि सामने वाला चुप हो जाए। अगर आप बिना फालतू के बकर बकर करते रहोगे ना, हर कुछ बोलते रहोगे, तो सामने वाला क्या सोचेगा, अरे कुछ नहीं यार, ये तो एना सी नहीं है यार, दिमाग पका देता है तो इससे दूर ही रहो। इसलिए ऐसे लोगों से लोग हमेशा दूर रहना शुरू करते हैं। कम बोलना, सटीक बोलना और अच्छा बोलना, तो हर कोई लोग सोचेगा नहीं यार वो बात कहता है, बहुत ही अच्छी बात कहता है, बिल्कुल इधर उधर की बात नहीं करता है, तो लोग आपकी ऑटोमेटिक आपके सामने आपके पीठ पीछे तारीफ करने लग जाएंगे। आप अगर बकर बकर करोगे ना तो कोई आपकी तारीफ नहीं करेंगे। इसीलिए जब भी बोले सटीक बोले, बिना जानकारी के उल्टा सीधा न बोले। एक बात ध्यान रखना, अगर आपको किसी नॉलेज के बारे में जानकारी नहीं है तो उल्टा सीधा मत बोलना। जैसे आप चार पांच जने बात कर रहे हैं और किसी टॉपिक पर बात छिड़ गई, अगर वो टॉपिक आपको उसके बारे में जानकारी नहीं है, आपके बारे में उसको तथ्य मालूम नहीं है ना, तो उस टॉपिक के बारे में ना बोले। आप उस टॉपिक के बारे में बोल जाओगे, अटम्स में बोल जाओगे, जब वो झूठा निकलेगा ना तो लोग क्या कहेंगे, अरे कुछ नहीं है यार, ये तो ऐसे ही फेंकते रहता है, कोई बात तो पता है नहीं, हर कुछ भी फेंकते। उस जगह आपको चुप रहना बेहतर है। जिस चीज़ की आपको नॉलेज ना होना, जिसके बारे में कोई पता नहीं होना, तो हमेशा वहाँ चुप रहे। और जब भी अगर आपको नॉलेज हो ना तो बोले तो सटीक बोले, तथ्य के साथ बोले। अगर आप ऐसा करोगे ना, आपकी ऐसी इमेज लोगों के सामने बुलाओगे बनाओगे ना, तो सब यूं कहेंगे अरे यार वो वो बोलता है बिल्कुल नॉलेज के साथ बोलता है, सटीक के साथ बोलता है, वो बंदा तो बिल्कुल टॉप बंदा है। आपकी हर कोई आपकी इज्जत करेगा। अपनी bolne ki kala में ये कला लाइए, जब भी बोले सटीक के साथ बोले, वरना बोले ही ना। इसीलिए अपनी bolne ki kala सुधार लीजिए, ऐसे बोले कि लोग आपको मधुर हो जाए आपके ऊपर। तो ये कुछ बातें हैं अपने जीवन में उतार लेना, ये कुछ bolne ki kala है जो आपके बहुत काम आएगी।